हेलो दोस्तों, फिर से एक नए वीडियो में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इंडियन नेवी का न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन की ऑनलाइन अप्लाई फॉर्म प्रोसेस के बारे में। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे ये जो नोटिफिकेशन है आपकी रहने वाली है इंडियन नेवी में सिविलियन एंट्रेंस टेस्ट 01/2024 के लिए रहने वाली है, जिसमें आपका वेरियस पोस्ट रहने वाली है। इसका फॉर्म आप लोग कैसे फिल करेंगे, आज के इस वीडियो में आपको कंप्लीट जानकारी दिया जाएगा। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे ये है इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन। फॉर्म अप्लाई करने से पहले इसका जो डिटेल नोटिफिकेशन होता है एक बार आपको ज़रूर चेक करना है। पोस्ट की बात करें तो आपका यहाँ पे चार्जमैन के लिए रहने वाली है, साइंटिफिक असिस्टेंट के लिए रहने वाली है, ऐसे ही आपका फायरमैन के लिए रहने वाली है। इसके पश्चात देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे ट्रेडमैन मेट के लिए यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, कुक के लिए यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, मल्टीटास्किंग स्टाफ के लिए यहाँ पे आपका ये पोस्ट रहने वाली है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका मल्टीपल पोस्ट रहने वाली है। इसके लिए आपको ऑनलाइन आवेदन कैसे करना है आज के इस वीडियो में आपको कंप्लीट जानकारी दिया जाएगा। साथ ही इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मेरा आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप इस चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके शेयर कर दें ताकि आने वाले जो भी अपडेट होंगे वो आपको मिल जाएगा। फॉर्म को अप्लाई करने के लिए सबसे पहले देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे ये है इसका ऑनलाइन अप्लाई पोर्टल, जहाँ से इस फॉर्म को फिल करने वाले हैं। इसका भी लिंक आपको मिल जाएगा हमारे वीडियो को डिस्क्रिप्शन में। सबसे पहले आपको यहाँ पे क्लिक here to register में आप यहाँ पे क्लिक करेंगे। सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा, तो सबसे पहले यहाँ पे मैं क्लिक कर देता हूँ। देन यहाँ पे सबसे पहले रजिस्ट्रेशन करने के लिए यहाँ पे आप मेल आईडी फिल करेंगे, मोबाइल नंबर यहाँ पे आपको फिल करना है। इसके पश्चात देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको ये कैप्चा कोड मिल जाता है। एज इट इज़ आपको इस वाले बॉक्स में फिल करके आप यहाँ पे रजिस्टर में क्लिक कर देंगे। इसके पश्चात देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा सक्सेसफुली। आपका मेल आईडी में एक एक्टिवेशन लिंक भेजा जाएगा। आपको क्या करना है, सबसे पहले वेरीफाई करना है आपका मेल आईडी में जाके। तो सिंपल यहाँ पे मैं बैक हो जाता हूँ। यहाँ अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आप जैसे मेल में आ जाते हैं, यहाँ पे आपको एक मेल आया होगा कुछ इस टाइप से आपको कंफर्म करने के लिए। तो सिंपली आप यहाँ पे क्लिक here में आप बस आपको क्लिक कर देना है, आपका ऑटोमेटिक यहाँ पे एक्टिवेट हो जाएगा आपका अकाउंट। इसके पश्चात आपको लॉगिन करना है। तो सिंपल यहाँ पे मैं एक्टिवेट कर लेता हूँ। एक्टिवेट करने के पश्चात आपको करना क्या है, यहाँ पे आपको ये कैप्चा कोड मिल जाता है। कैप्चा कोड को आपको एज इट इज़ फिल करना है। तो सिंपल यहाँ पे मैं फिल कर देता हूँ। इसके बाद आगे का जो प्रोसेस होता है वो मैं आपको बताता हूँ। इसके पश्चात देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको जनरेट ओटीपी में आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। तो सिंपल यहाँ पे मैं क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के पश्चात आपका रजिस्टर मोबाइल नंबर में एक ओटीपी आएगा। ओटीपी को सिंपली आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको फिल करना है। तो सिंपली यहाँ पे मेरा ओटीपी आ चुका है। ओटीपी को यहाँ पे मैं कॉपी कर लेता हूँ। कॉपी करने के पश्चात आपको यहाँ पे ओटीपी फिल कर देना है। इसके पश्चात आपको यहाँ पे पासवर्ड क्रिएट करना है। पासवर्ड कैसे क्रिएट करना है वो आपको यहाँ पे बताया गया है। वन आपको अपर केस का यूज़ करना है, वन आपको लोअर केस का यूज़ करना है, आपको न्यूमेरिकल वैल्यू का यूज़ करना है और आपको यहाँ पे कुछ इस प्रकार का स्पेशल कैरेक्टर यूज़ करना है वन। और आपको क्या करना है, एट कैरेक्टर से ट्वेंटी कैरेक्टर तक के बीच में आपको पासवर्ड क्रिएट कर लेना है। पासवर्ड आप दो बार यहाँ पे फिल करेंगे। इसके पश्चात आप सिंपली ऊपर की ओर स्क्रॉल करेंगे, कैप्चा कोड मिल जाता है इस वाले बॉक्स में फिल करके सिंपली आप यहाँ पे सबमिट में क्लिक कर देंगे।
अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आप जैसे सबमिट में क्लिक कर देते हैं आपका पासवर्ड अपडेट हो जाएगा सक्सेसफुली। Then यहाँ पे आपको ओके में क्लिक कर देना है। इसके पश्चात देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको लॉगिन करना होगा। तो लॉगिन करने के लिए आपको मोबाइल नंबर या मेल आईडी फिल करना होगा। पासवर्ड जो आपने क्रिएट किया है वो पासवर्ड फिल करेंगे। इसके पश्चात आपको ये कैप्चा कोड मिल जाता है, ये सिक्योरिटी कोड मिल जाता है, इसको आपको एज it is fill करना है। सिक्योरिटी कोड फिल करने में कोई भी गलती नहीं करना है, या नहीं तो आपका लॉगिन नहीं होगा, एरर बताएगा। तो आपको सबसे पहले ये कैप्चा कोड फिल करना है और आप यहाँ से इसको लॉगिन कर देना है। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे जैसे आप लॉगिन हो जाते हैं इसका डैशबोर्ड में, तो आपको इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे जितने भी पोस्ट होते हैं वो आपको देखने को मिल जाएगा। जिस भी पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं उस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। उसका असेंशियल जो क्वालिफिकेशन क्या लगने वाला है वो भी आप यहाँ से चेक कर सकते हो। तो हम बात करेंगे यहाँ पे कैसे आपको अप्लाई करना है। ग्रुप सी में आपको ट्रेडमैन मेट पोस्ट के लिए आप लोगों को कैसे अप्लाई करना है ये मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ। इसके बाद अगला जो वीडियो होगा उसमें बताऊँगा फायरमैन के लिए आपको कैसे अप्लाई करना है। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे किसी भी पोस्ट के लिए फॉर्म अप्लाई करो, सारे पोस्ट का जो फॉर्म अप्लाई का जो प्रोसेस होता है वो आपका सेम रहने वाला है। बस आपका क्वालिफिकेशन होता है वो आपका पोस्ट के अकॉर्डिंग अलग अलग लगने वाले हैं। तो यहाँ पे सिंपली फॉर्म को अप्लाई करने के लिए जिस भी पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं उस पोस्ट में आपको देखने को मिल जाएगा अप्लाई नाउ. तो सिंपली आप यहाँ पे अप्लाई इन स्टेप में कंप्लीट होने वाला है। तो एक एक करके यहाँ पे हम सारे स्टेप को कंप्लीट करने वाले हैं। सबसे पहले आपको यहाँ पे डिक्लेरेशन जो बॉक्स होता है ये आपको देखने को मिल जाएगा। इसके पश्चात यहाँ पे जिस भी पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं उस पोस्ट का जो भी एसेंशियल क्वालिफिकेशन लगने वाले हैं वो आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ से आप सिंपली डिक्लेयर करेंगे, देन यहाँ पे आपको सेव में क्लिक कर देना है, देन यहाँ पे ओके में क्लिक कर देना है। सबसे पहले देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको पूछा गया है do you have Aadhaar. तो अगर आपके पास आधार कार्ड है तो सिंपल येस क्लिक करेंगे। इसके पश्चात आधार कार्ड का नंबर आपको दो बार फिल करना होगा। इसके पश्चात आपको यहाँ पे सबसे पहले आपका फर्स्ट नाम एंटर करना होगा, जो भी आपको यहाँ पे फर्स्ट नाम होता है एंटर करना होगा इस वाले बॉक्स में। तो मैट्रिकुलेशन के मार्कशीट के अकॉर्डिंग आपको यहाँ पे एंटर करना होगा। इसके बाद आपका जो ये फर्स्ट नाम होता है उसको आपको कंफर्म करना होगा इस वाले बॉक्स में। मिडिल नाम है, जैसे आप कुमार लिखते हैं तो कुमार लिखेंगे, नहीं तो आपका जो भी लास्ट नाम होता है इस वाले बॉक्स में आपको यहाँ पे टाइप करना होगा। और आपको ये दो बारी क्या करना होगा, यहाँ पे फिल करना होगा। जो भी जानकारी यहाँ पे फिल करेंगे वो आपका दो दो बारी फिल करना होगा। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे कोई भी आपका एरर आता है तो कुछ इस टाइप से आपका शो हो जाएगा। अगर आपका नाम में मिस्टेक करते हैं तो आपको यहाँ पे एरर शो होगा, तो आपको क्या करना है, सही कर लेना है। इसके पश्चात आपको जेंडर सेलेक्ट करना है, मेल है फीमेल है सेलेक्ट करेंगे। आपने अपना नाम कभी चेंज किया है तो येस या नो में क्लिक करके इसकी जानकारी दे सकते हैं। क्या है तो आप यहाँ पे येस में क्लिक करेंगे, देन यहाँ पे उसका नाम देंगे, जो भी आपने यहाँ पे नाम चेंज किया है वो नाम आपको देना है। नहीं तो सिंपली आप इसमें नो में क्लिक करेंगे। मैरिटल स्टेटस सेलेक्ट करना है, मैरिड है, अनमेरिड है, डिवोर्सी है, वो आप यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। फादर का नाम आपको यहाँ पे फिल करना है, इस वाले बॉक्स में कंफर्म करना है फादर का नाम। ऐसे ही आपको माता जी का नाम आपको फिल करना है और आपको कंफर्म करना है। तो यहाँ पे मैं बता देता हूँ आपको लोगों को कैसे यहाँ पे माता जी का नाम यहाँ पे एंटर करना है। जैसे आप माता जी का नाम यहाँ पे आपको पूरा कुछ इस टाइप से आपको यहाँ पे टाइप करना है, देन यहाँ पे आपको कंफर्म करना है। जैसे कि आपका जो भी माता जी का नाम होता है यहाँ पे दो बारी कुछ इस टाइप से आपको यहाँ पे टाइप करना है, कंफर्म करना है। इसके पश्चात देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको ऊपर क्या स्क्रॉल करना है, कोई भी एरर आएगा तो कुछ इस टाइप से आपको शो हो जाएगी, वो आपको ठीक कर लेना है। कैटेगरी सेलेक्ट करना है, कौन सा कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपको मल्टीपल कैटेगरी का लिस्ट मिल जाता है, वो आप यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे।
इसके पश्चात आपको कैटेगरी का सर्टिफिकेट आपको अपलोड करना होगा, जो कि आपका यहाँ पे 200 के से ज़्यादा नहीं रहना चाहिए। कंफर्म करना है आपका जो भी कैटेगरी होता है, कैटेगरी आपको यहाँ पे कंफर्म करना है। आप डिसेबल पर्सन हैं, विकलांग हैं तो आप यहाँ पे येस या नो में क्लिक करके इसकी जानकारी दे सकते हैं। एक्स सर्विसमैन है तो आप यहाँ पे येस या नो में क्लिक करके जानकारी दे सकते हैं। Disable difference service service person है तो आप यहाँ पे इसका जानकारी दे सकते हैं येस या नो में क्लिक करके। ऐसे डिपार्टमेंटल कैंडिडेट हैं, डिपार्टमेंटल कैंडिडेट है तो इसमें आप येस या नो में क्लिक करके इसकी भी जानकारी दे सकते हैं। स्पोर्ट पर्सन है तो आप यहाँ पे येस या नो में क्लिक करके जानकारी दे सकते हैं। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे स्पोर्ट पर्सन है तो आपको यहाँ पे स्पोर्ट का नाम देना होगा, लेवल देना होगा स्पोर्ट का, और आपको जो भी सर्टिफिकेट होता है यहाँ पे अपलोड करना होगा। ऐसे ही क्या करना होगा, आपको सारी जानकारी को देना होगा। इसके पश्चात सिंपली ऊपर के उसको करेंगे, यहाँ पे आपको डीओबी सेलेक्ट करना है, जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ होता है यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना है। सबसे पहले ईयर सेलेक्ट करेंगे, फिर आपको मंथ सेलेक्ट करना है, जो भी आपका मंथ होगा मंथ सेलेक्ट करेंगे। इसके पश्चात आपको डेट सेलेक्ट करना है। आपका जो भी यहाँ पे डेट ऑफ प्रूफ के लिए आप यहाँ पे अपना मैट्रिकुलेशन का जो मार्कशीट होता है अपलोड कर सकते हैं, या अपना बर्थ जो जो सर्टिफिकेट होता है वो आप यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं, जो कि आपका 50 के बी से 200 के बी के बीच में होना चाहिए। फोटो आप लोगों को अपलोड करना है, जो कि आपका यहाँ पे 20 के बी से आपका यहाँ पे 50 के बी के बीच में होना चाहिए। सिग्नेचर आपका यहाँ पे 10 के बी से 20 के बी के बीच में होना चाहिए। तो आपको फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर अपलोड करने के पश्चात आप यहाँ पे सिंपली सेव में क्लिक कर देंगे। इसके बाद देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे अगला स्टेप आने वाला है एडिशनल डिटेल। एडिशनल डिटेल में सबसे पहले नेशनलिटी यहाँ से आपको सेलेक्ट करना है। इसके पश्चात आपको रिलीजन यहाँ पे आप सेलेक्ट करेंगे। ऐसे ही आपको यहाँ पे पूछा गया है आइडेंटिफिकेशन मार्क, आपका बॉडी में किसी भी प्रकार का कट या मार्क का निशान है तो उसकी जानकारी दे सकते हैं, नहीं है तो आप यहाँ पे नो मार्क की एंट्री कर सकते हैं। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे अगर आपके पास मतलब नो मार्क की एंट्री करना मैंडेटरी है, नहीं तो आपका यहाँ पे अगला जो स्टेप होता है वो आप यहाँ पे नहीं कर पाएंगे। अगर आपका बॉडी में किसी भी प्रकार का कट या मार्क का निशान नहीं है तो आपको नो मार्क की एंट्री करना होगा। इसके बाद आपको यहाँ पे पोस्टिंग जो प्रेफरेंस होता है वो आपको देना होगा। तो आप यहाँ पे कुछ इस टाइप से पोस्टिंग जो प्रेफरेंस होता है वो आपको एक एक करके सेलेक्ट करना होगा। इसके बाद देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे अगला जो स्टेप आने वाला है वो आपका लाइव फोटो कैप्चर करने का। तो इसके लिए सबसे पहले आपको करना क्या होगा, यहाँ से आप कैमरा को ऑन करेंगे। इसके पश्चात कुछ इस टाइप से आपको क्या करना है, लाइव जो फोटो होता है वो आपको कैप्चर कर लेना होगा। कैप्चर करने के पश्चात आप यहाँ पे क्या करेंगे, सबसे पहले वैलिडेट, देन यहाँ पे आपको सेव में क्लिक कर देना है। कुछ देर वेट करना है। इसके बाद अगला जो स्टेप होता है वो आपका खुल के आ जाएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका अपलोड हो जाएगा। तो कुछ इस टाइप से यहाँ पे अपलोडेड का जो मैसेज होता है वो आपको मिल जाएगा। इसके बाद अगला जो स्टेप होता है कम्युनिकेशन डिटेल। कम्युनिकेशन डिटेल में सबसे पहले आपका जो भी एड्रेस होता है वो आपको यहाँ पे देना होगा। तो जो भी एड्रेस पूरा लिखते हैं वो आपको यहाँ पे एंटर करना होगा। डाटा यहाँ पे मैं सैंपल के रूप में एंटर करके दिखा रहा हूँ। आपका जो भी एड्रेस होगा पूरा वो आप यहाँ पे लिखेंगे। लाइन वन और लाइन टू में आपको पूरा जानकारी दे देना है अपना एड्रेस का। इसके पश्चात आपका जो भी स्टेट होता है स्टेट सेलेक्ट करेंगे। इसके पश्चात डिस्ट्रिक्ट आपको सेलेक्ट करना है, जो भी आपका होम डिस्ट्रिक्ट होगा वो आप यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। इसके पश्चात आपको सिटी यहाँ पे एंटर कर देना है, जो भी आपका सिटी होगा सिटी कुछ इस टाइप से आपको एंटर कर देना है।
एरिया का पिन कोड आप यहाँ एंटर करेंगे सिक्स डिजिट का, जो कि आपका आधार कार्ड में होगा, कुछ इस टाइप से। इसके बाद देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे जैसे आप एरिया का पिन कोड एंटर कर देंगे, देन यहाँ पे आपको पूछा गया है कोरस्पॉन्डिंग एड्रेस और आपका परमानेंट एड्रेस अगर आपका सेम है तो सेम एज में क्लिक करेंगे, आपका ऑटोमेटिक यहाँ पे जानकारी फिल हो जाएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे अगर आपका अलग अलग है कोरस्पॉन्डिंग और परमानेंट एड्रेस अगर अलग अलग है तो मैनुअली क्या कर सकते हैं, अलग अलग जो जानकारी होता है वो आपको फिल कर देना है। इसके बाद आपको कुछ देर वेट करना है, यहाँ पे आपको सेव होने देना है। इसके बाद देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे अगला जो स्टेप है एसेंशियल क्वालिफिकेशन का, तो यहाँ पे सबसे पहले इस वाले बॉक्स में यस क्लिक करेंगे और आपको सेव में क्लिक कर देना है। सेव में क्लिक करने के पश्चात आपका जो भी एसेंशियल क्वालिफिकेशन होता है उसकी जानकारी देना होगा। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे सबसे पहले आपको यहाँ पे एग्जाम पास में आपको सेलेक्ट करना होगा टेंथ। इसके पश्चात स्ट्रीम में भी आप टेंथ सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पे आपका स्कूल या यूनिवर्सिटी का नाम देना होगा। पासिंग का ईयर आपको सेलेक्ट करना होगा, सर्टिफिकेट नंबर देंगे, टाइप देना होगा आपका यहाँ पे पास का किस प्रकार सीजीपी है या आपका परसेंटेज है वो आप यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। ऑप्टेन जो नंबर होता है आपको यहाँ पे देना होगा। टोटल जो नंबर होता है वो आपको यहाँ पे एंट्री करना होगा। परसेंट क्या है वो आपका ऑटोमेटिक आ जाएगा। ग्रेड क्या है वो आपको यहाँ पे एंटर करना होगा। यहाँ पे आपका सर्टिफिकेट अपलोड करना होगा जो कि आपका पीडीएफ फॉर्मेट में होना चाहिए, आपका 50 के बी से 200 के बी के बीच में होना चाहिए। इसके पश्चात आपको एड में क्लिक कर देना है। फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको आईटीआई का जानकारी देना होगा। इसके लिए सबसे पहले आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना होगा आईटीआई। स्ट्रीम में आप यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे, जो भी आपका यहाँ पे आईटीआई में स्ट्रीम रहा होगा वो स्ट्रीम आपको सेलेक्ट करना है। इसके पश्चात आपको यूनिवर्सिटी या बोर्ड का नाम यहाँ पे देंगे, पासिंग का ईयर देंगे, सर्टिफिकेट का नंबर देना है, सीजीपी है या परसेंट है वो आप यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। इसके पश्चात आपको ऑप्टेन नंबर देना है इस वाले बॉक्स में, जो भी आपका ऑप्टेन नंबर होगा वो आप यहाँ पे फिल करेंगे। तो कुछ इस टाइप से फिल कर देंगे। आपका जो भी मैक्सिमम जो नंबर होता है वो आपको देना होगा। तो मैक्सिमम नंबर आपको इस वाले बॉक्स में फिल करना है। परसेंट जो भी होगा वो आपका आ जाएगा यहाँ पे काउंट होके। ग्रेड आपको दे देना है, जो भी आपका ग्रेड रहा होगा या आपका क्लास रहा होगा वो आप देंगे। देन यहाँ पे आपको ब्रोच में क्लिक करके अपलोड कर देना है। आपका जो भी यहाँ पे सर्टिफिकेट होता है वो आपको अपलोड कर देना है। इसके पश्चात आप यहाँ पे एड में क्लिक करेंगे, आपका जो भी एसेंशियल क्वालिफिकेशन होता है वो आपका एड हो जाएगा। कुछ इस टाइप से यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। इसके पश्चात देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आप ऊपर की ओर स्क्रॉल करेंगे, एडिशनल कोई भी क्वालिफिकेशन है तो उसकी जानकारी आप यहाँ पे दे सकते हैं, नहीं है तो आप इसको क्या कर सकते हैं, ब्लैंक छोड़ सकते हैं। देन यहाँ पे आपको सेव एंड प्रोसीड में क्लिक कर देना है। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको एग्जाम सेंटर सेलेक्ट करना होगा। तो पहला प्रेफरेंस आप कहाँ लेना चाहते हैं एग्जाम सेंटर का वो आपको सेलेक्ट करना होगा। सेकंड प्रेफरेंस आपको देना होगा, ऐसे आपको यहाँ पे थर्ड प्रेफरेंस आपको देना होगा। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मल्टीपल प्रेफरेंस आप नहीं ले सकते हैं एक ही जगह, तो आपको कुछ इस टाइप से एग्जाम सेंटर सेलेक्ट कर लेना है। तीन आपको एग्जाम सेंटर सेलेक्ट करना होगा। इसके बाद आप यहाँ पे सेव एंड प्रोसीड में आपको क्लिक कर लेना होगा। इसके बाद देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका प्रीव्यू का सेक्शन आ जाएगा। प्रीव्यू को अच्छे तरह से आपको चेक करना है, वेरीफाई करना है। देन यहाँ पे आपको सबसे नीचे आ जाना है। यहाँ पे आपको सबमिट एप्लीकेशन में क्लिक कर देना है। अगेन यहाँ पे ओके में क्लिक कर देना है।
जैसे यहाँ पे ओके में क्लिक करेंगे आपका जो फॉर्म होता है फाइनली सबमिट हो जाएगा कुछ इस टाइप से। अगर आपका फीस लगता है तो फीस आपको पेमेंट करना है, नहीं तो यहीं से अपना क्या करना है फाइनल प्रिंट आउट निकाल लेना है भविष्य यूज भविष्य रेफरेंस के लिए। तो इस प्रकार जानकारी है जानकारी है। I hope आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा, जानकारी पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक सब्सक्राइब शेयर करेंगे ऐसे ही अपडेट पाने के लिए। किसी भी प्रकार का क्वेरी होगा तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं।